तो गाइस फानिली टीवेस आईक्यूव इलेक्ट्रिक लॉंच हो चुकी है और आज की वीडियो में आपको स्कूटर के ऐसी ऐसी बाते बताने वालू हूँ जो शायद आपको और कोई नहीं बताएगा और आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कितने रुपे की बिजल हो तो वीडियो को लाइक करना बनता है तो चले गाइस आप बीन आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू तो यहां पर टीवेस आईक्यूब का सेकेंड जनेशन मोडल लॉंच हो चुका है और इस बारी जो स्कूटर है वो तीन मोडल में अवेलेबल है पह अगर बात को स्कूटर से मिलने वाली टॉप स्पीड गी तो आपको टीवेस आईक्यूब से 78 किलोमेटर परार की मैक्सिमम टॉप स्पीड देखने को मिलेगी और एक बार सिंगल चार्ज में जो स्कूटर है वो 100 किलोमेटर तक रन कर लेगा और यहां पर इस स्कूटर को चार्ज होने में लगएंगे लगबग 4 गंटे 30 मिनिट और यहां पर आपको टीवेस आईक्यूब में 5 इंच का फुली कलर TFT डिस्पले देखने को मिलेगा और जो टीवेस आईक्यूब है वो मार्केट में 3 कलर में अवेलेबल है और यहां पर आपको स्कूटर में जो सरक आईक्यूब एस और इस मोडल में जो भी टॉप स्पीड है राइडिंग रेंज है और फुल चार्ट की टाइमिंग है वो आपको गाइस बेस मोडल की तरह ही देखने को मिल जाती है बट यहां पर आपको 5 इंच की जगह आपको स्कूटर में 7 इंच का फुली कलर TFT कंसोल देखने को मिलेगा जो कि काफी जदा है और यहां पर आपको काफी बढ़े बढ़े फीच द अइस कंसोल में देखने को मिल रहा sugar मानों की पूरा का पूरा टाबलेट यहां पर फिट कर दिया हो और और iCube S का जो प्राइज है वो है 1,09,000 और प्राइज वो भी डेली के अंदर यहाँ पर जो थर्ड मोडल है उसका नाम है TVS iCube ST और यहाँ पर iCube ST की जो टॉप स्पीड है वो है 82 km per hour और यहाँ पर एक बार सिंगल चार्ज में यह जो स्कूटर है वो 145 km तक रन कर सकता है इसके लबा बात करें चार्जिंग टैम की तो इसकूटर को लगते हैं 4 गंटे 6 मिनट फूल चार्ज होने में और यहाँ पर आपको इसकूटर के अंदर 7 इंच का टस्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिलता है जो कि guys iCube ST काफी जदा एडवांस है और यहाँ पर इस कंसोल के अंदर आपको काफी सारे कस्टमाजेशन के ऑप्शिन जो है मिल जाते हैं और ऐसे फीचर देने वाली टीवेस पहली कंपनी इंडियन मार्केट के अंदर है इसके लगवा आपको टीवेस iCube के साथ 3 साल की वरंटी देखने को मिलेगी वन येर का आपको रोड साइड असि बिजिल लगा के यह जो स्कूटर है वो लगबग 500 किलमेटर लग असानी से चल सकता है इसके लब बात करें स्कूटर के सप्पेंशन सेटप के बारे में तो यहां पर आपको स्कूटर के फ्रेंट में देखने को मिलेगा तैलिस्कॉपिक फॉक्स स्पेंशन और आपको स्क स्कूटर के सिट्र सब्सक्राइब देखने को मिलेगे और ऐसे को यहां पर आपको फ्रेंट और इन्चेशन देखने को मिले तो इसको भूटर के सेंदेगा तो यह है तैज कैस्ी में तुक्स यह बहलता कि नवह स्कूटर के दष जाएगा और नहीं जाएगा वाटर'd तो लगने खतर है वो भी स्कूटर में काफी ज़्यादा कम है यहाँ पर गाइस बात करते हैं टीवेस आई क्यूप के की फीचर के जो की तीनों ही मॉडल के अंदर आपको युनिक देखने को मिलेंगे तो सबसे पहले तो गाइस आपको स्कूटर के अंदर आपको लाइट भी द में लगबग सो से प्लस फीचर देखने को मिलने वाले हैं और गाइस अगर इतने फीचर एर ओल्ला एलेक्रिक प्रोइड करता है तो गाइस उसके क्या ही कहने बट गाइस मुझे यह लग रहा कि आने वाले समय में यह जो टीवेस आईक्यूप का निया मोडल है वो ओल्ला बूट स्पेस के अंदर आपको USB चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिल रहा है और गाइस आपको यह वाली स्कूटर कैसी लग रही है यह तो आपको मुझे प्लीज कमेंट करके बता रहा है इसके लिए आपको स्कूटर के रिगारिंग कोई भी कोशन हो तो आप मुझसे